Good evening friends, welcome to my YouTube channel AK All-Rounder. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग missing number के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस पेपर को डिस्कस करेंगे, जो हाल ही के एग्जाम में यानी कि 2022 के एग्जाम में पूछे गए हैं। उसी क्वेश्चंस पेपर को डिस्कस करेंगे। टीसीएस के द्वारा क्वेश्चंस पेपर पूछे गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो के एंड तक बने रहेंगे और ध्यान से एक एक पॉइंट को समझने का प्रयास करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स आपको बता दें कि missing number क्या होता है, इसके बारे में प्रीवियस वीडियो में ही डिटेल में डिस्कस किया जा चुका है। अगर आप नहीं देखे होंगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे लिंक दिया हुआ, लिंक पर क्लिक करके आप उस वीडियोज को अवश्य देख लेंगे, या फिर प्लेलिस्ट में जाएंगे और रीजनिंग फोल्डर को ओपन करेंगे और missing number वाले जो वीडियो लेक्चर्स है उसको आप अवश्य देख लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन होंगे आपके स्क्रीन पे, ध्यान से आपको क्वेश्चंस को देखना है और बताना है कि क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या आएगा। कुछ नहीं करना है, आपका सबसे पहला काम होगा कि आप सरसरी निगाहों से क्वेश्चंस को देखेंगे और यह प्रयास करेंगे कि जो नंबर दिया हुआ उस नंबर के बीच में आपस में कैसा संबंध है, यानी कि आपको रिलेशन को फाइंड करना है। अगर आप रिलेशन को पकड़ने में कामयाब हो जाते हैं तो आप missing number को मात्र दो सेकंड के अंदर ध्वस्त करते हुए आगे बढ़ेंगे। ध्यान देंगे, जैसे यहाँ क्वेश्चंस में देखेंगे आठ छः अड़तालीस, आठ छः अड़तालीस और चौदह तिया के बयालीस, और यहाँ ध्यान देंगे सिक्स इंटू थ्री यानी कि छत्री के अठारह, देखेंगे कि अठारह आपका बीच में बैठा हुआ है। उसी प्रकार से यहाँ ध्यान देंगे इक्कीस तिया हो गया तिरसठ और नौ पच्चे के हो गया पैंतालीस, यानी कि पाँच तिया के पंद्रह, देखेंगे कि आपका बीच में बैठा हुआ है। उसी प्रकार से यहाँ ध्यान देंगे आठ सते होता है छप्पन और सत्रह तिया होता है इक्यावन, यानी कि सात के इक्कीस। जिस ऑप्शन में इक्कीस होगा वही आपका रिजल्ट होगा। राइट आंसर होगा option number A, correct answer होगा। मात्र दो सेकंड के अंदर रौनते हुए आगे बढ़ना है। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपके स्क्रीन पे, आपको बताना है कि क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या आएगा। चार ऑप्शन होंगे, राइट आंसर को सिलेक्ट करेंगे। कुछ नहीं करना है, ध्यान देंगे। फर्स्ट जो नंबर दिया हुआ सिक्स, इसका स्क्वायर कर देंगे, फर्स्ट नंबर के स्क्वायर कर देंगे और सेकेंड नंबर को सेकेंड नंबर को थ्री से डिवाइड कर देंगे। ध्यान देंगे सिक्स का स्क्वायर कर देंगे छत्तीस और सेकेंड नंबर यानी कि एटीन, एटीन को थ्री से डिवाइड करेंगे तो यह होता है सिक्स, यानी कि छः के स्क्वायर छत्तीस और छः हो गया बयालीस। आप देखेंगे कि फोर्टी टू आपके सामने बैठा हुआ है। उसी प्रकार से यहाँ ध्यान देंगे फाइव का स्क्वायर हो गया ट्वेंटी फाइव और फिफ्टीन को थ्री से डिवाइड करेंगे, यानी कि फाइव के स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और फिफ्टीन को थ्री से डिवाइड करेंगे फाइव, यानी कि पच्चीस और पाँच हो गया आपका तीस। जिस ऑप्शन में तीस होगा वही आपका रिजल्ट होगा। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। मात्र दो सेकंड के अंदर रोनते हुए आगे बढ़ना है। आपका मन है तो आप इसको भी चेक कर सकते हैं। ध्यान देंगे सात के स्क्वायर होता है उनचास और बारह तिया छत्तीस, उनचास और बारह हो गया आपका इकसठ।
राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपके स्क्रीन पे, ध्यान से आपको क्वेश्चंस को देखना है और उस रिलेशन को फाइंड करने का प्रयास करना है जिस रिलेशन पर यह क्वेश्चन जो है या पैटर्न जो है वह सेट किया गया है। अगर आप रिलेशन को, उस पैटर्न को फाइंड करने में कामयाब हो जाते हैं तो आप मात्र दो सेकंड के अंदर missing number के किसी भी क्वेश्चन पेपर को रौंदते हुए आगे बढ़ जाएंगे। ध्यान देंगे यहाँ क्वेश्चंस में, जैसे यहाँ फोर्टीन है, यहाँ इलेवन है, इन दोनों को ऐड कर देंगे, यानी कि फोर्टीन में इलेवन ऐड कर देंगे और नेक्स्ट टाइम और फोर्टीन में इलेवन को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, यानी कि चौदह ग्यारह होता है आपका पच्चीस और चौदह में से ग्यारह सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यह होता है तीन, यानी कि पच्चीस तिया के पचहत्तर। देखेंगे कि पचहत्तर आपके पास बैठा हुआ है। उसी प्रकार से आप यहाँ ध्यान देंगे पंद्रह में सोलह जोड़ देंगे, पंद्रह में सोलह ऐड करेंगे तो होता है इकतीस और पंद्रह में सोलह घटाएंगे तो होता है एक, यानी कि इकतीस गुने करेंगे इकतीस आपके सामने बैठा हुआ है। अब नेक्स्ट उसी प्रकार से आपको यहाँ भी करना है, नाइन में आपको उस नंबर को ऐड करना है और उस नंबर को नाइन में सब्ट्रैक्ट करके आपस में मल्टीप्लाई कर देना है। आपको बता दें कि क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या आएगा, आपको इन चारों ऑप्शंस में से उठाकर डायरेक्ट पुट कर देना है। ध्यान देंगे तेरह और नौ होता है, तेरह नौ होता है बाईस और तेरह में नौ सब्ट्रैक्ट करेंगे होता है चार, यानी कि बाईस चौक अट्ठासी। देखेंगे कि अट्ठासी बैठा हुआ है। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए। मात्र दो सेकंड के अंदर रौंदते हुए आगे बढ़ना है। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपके स्क्रीन पे, ध्यान से सरसरी निगाहों से क्वेश्चंस को देखेंगे और क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या आएगा यह आपको बताना है। कुछ नहीं करना है, आपका सबसे पहला काम होगा कि आप रिलेशन फाइंड करने का प्रयास करेंगे। अगर आप रिलेशन फाइंड करने में कामयाब हो जाते हैं तो आप missing number के क्वेश्चंस को दो सेकंड के अंदर रौंदते हुए आगे बढ़ जाएंगे। ध्यान देंगे अठारह है, अठारह में आठ सब्ट्रैक्ट करेंगे, अठारह में आठ सब्ट्रैक्ट करेंगे तो होता है दस और दस में सात जोड़ देंगे हो गया आपका सत्रह। उसी प्रकार से यहाँ ध्यान देंगे चौबीस, चौबीस में ग्यारह सब्ट्रैक्ट करेंगे तो होता है आपका तेरह और तेरह में आठ जोड़ देंगे तो हो गया इक्कीस। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट यहाँ भी चेक कर लीजिए, ध्यान देंगे यहाँ पे उन्नीस है, उन्नीस में चौदह सब्ट्रैक्ट करेंगे तो होता है पाँच और पाँच में नौ जोड़ेंगे तो चौदह आपके सामने बैठा हुआ है। राइट आंसर होगा option number B. Next question की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपके स्क्रीन पे, ध्यान से सरसरी निगाहों से क्वेश्चंस को देखेंगे और राइट आंसर देने का प्रयास करेंगे। कुछ नहीं करना, ध्यान देंगे चौबीस छः का होता है एक सौ चौवालीस और बारह बारह होता है एक सौ चौवालीस। उसी प्रकार से यहाँ ध्यान देंगे छत्तीस तिया होता है एक सौ आठ और चौवन दूना होता है एक सौ आठ। उसी प्रकार से चौबीस गुने चौबीस करेंगे, चौबीस गुने चौबीस होता है पाँच सौ छिहत्तर। ठीक उसी प्रकार से बत्तीस में आप क्या मल्टीप्लाई करेंगे कि पाँच सौ छिहत्तर हो जाए, यानी कि क्वेश्चन मार्क की जगह पे मान लीजिए कि पी होगा, यानी कि thirty two into P is equal to 576 और पी का वैल्यू आपका आ जाएगा 18, यानी कि पी के जगह पे 18 होगा, क्वेश्चन मार्क के जगह पे 18 होगा। राइट आंसर होगा 18। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। करेक्ट आंसर होगा option number C. Next question होगा आपके स्क्रीन पे। ध्यान से क्वेश्चंस को सरसरी निगाहों से देखेंगे और राइट आंसर फाइंड करने का प्रयास करेंगे। कुछ नहीं करना है, जो यह फर्स्ट नंबर दिया हुआ है 15 और यह जो थर्ड नंबर आपको नजर आ रहा है 12, इन दोनों को आपस में ऐड कर देंगे और एक टाइम क्या करेंगे, 15 में 12 को सब्ट्रैक्ट कर देंगे और दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे। 15 में 12 जब जोड़ेंगे तो होता है 27 और 15 में 12 घटाएंगे तो होता है 3, यानी कि 27 तिया के इक्यासी। देखेंगे कि इक्यासी आपके सामने बैठा हुआ है। उसी प्रकार से 18 में 15 जोड़ देंगे, 18 में 15 जोड़ेंगे तो होता है 33 और 18 में 15 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो होता है 3, 33 तिया हो गया 99। नेक्स्ट यहाँ ध्यान देंगे 17 है, 17 अब यहाँ ऑप्शन से उठा लेंगे। ऑप्शन से मान लीजिए कि 13 उठा लिए, 17 में 13 जोड़ेंगे तो होता है 30 और 17 में 13 घटाएंगे तो होता है 4, यानी कि 30 चौका होता है 120। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। मात्र दो सेकंड के अंदर रौनते हुए आगे बढ़ना है। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपके स्क्रीन पे। कुछ नहीं करना है, जब भी आपको missing number के कोई भी क्वेश्चंस कहीं भी नजर आए, सबसे पहला आपका काम होगा कि क्वेश्चंस को सरसरी निगाहों से देखेंगे और यह पता लगाने का प्रयास करेंगे कि यह जो missing number है वह किस पैटर्न पे सेट किया गया है। अगर आप उस पैटर्न को पकड़ने में कामयाब हो जाते हैं तो आप मात्र दो सेकंड के अंदर रौनते हुए आगे बढ़ जाएंगे। ध्यान देंगे और समझने का प्रयास करेंगे। यहाँ ध्यान देंगे पंद्रह है, पंद्रह में नौ जोड़ देंगे, पंद्रह में नौ जोड़ेंगे तो होता है चौबीस और पंद्रह में नौ घटा देंगे यानी कि चौबीस गुने छः, चौबीस गुने छः आप देखेंगे एक सौ चौवालीस बैठा हुआ है। उसी प्रकार से अठारह में बारह जोड़ देंगे तो होता है तीस और अठारह में बारह घटा देंगे तो होता है छः, यानी कि तीस छः का हो गया एक सौ अस्सी। जिस ऑप्शन में एक सौ अस्सी होगा वही आपका रिजल्ट होगा, राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। उसी प्रकार से यहाँ ध्यान देंगे बाईस में सत्रह जोड़ देंगे, बाईस में सत्रह जोड़ेंगे तो होता है उनचालीस और बाईस में सत्रह घटाएंगे तो होता है पाँच, यानी कि उनचालीस पच्चीस होता है एक सौ पंचानवे। राइट आंसर होगा option number C. Next question होंगे आपके स्क्रीन पे। कुछ नहीं करना है, ध्यान से आपको क्वेश्चंस को देखना है और उस नियम का पता लगाने का प्रयास करना है, उस पैटर्न का पता लगाने का प्रयास करना है जिसके तहत यह सेट किया गया है। अगर आप पैटर्न को पकड़ने में कामयाब हो जाते हैं तो आप missing number के किसी भी क्वेश्चंस को दो सेकंड के अंदर रौनते हुए आगे बढ़ जाएंगे। ध्यान देंगे सोलह पच्चीस होता है अस्सी, अस्सी में तीन घटा देंगे आप देखेंगे कि सतहत्तर आपके सामने बैठा हुआ है। ठीक उसी प्रकार से आप यहाँ ध्यान देंगे उन्नीस अट्ठे होता है एक सौ बावन और एक सौ बावन में तीन घटाएंगे तो एक सौ उनचास बैठा हुआ है। उसी प्रकार से नेक्स्ट यहाँ ध्यान देंगे तेरह गुने बारह करेंगे, तेरह गुने बारह होता है एक सौ छप्पन और एक सौ छप्पन में तीन घटाएंगे आपके सामने एक सौ तिरपन ऑप्शन नंबर ए में बैठा हुआ है, यही आपका रिजल्ट होगा। कुछ नहीं किए हैं, फर्स्ट नंबर और सेकंड नंबर को आपस में मल्टीप्लाई कर दिए हैं, जो रिजल्ट आया उसमें थ्री सब्ट्रैक्ट किए, आपका थर्ड नंबर में वह नंबर बैठा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन होंगे आपके स्क्रीन पे, ध्यान से क्वेश्चंस को देखेंगे और राइट आंसर देने का प्रयास करेंगे।
कुछ नहीं करना है, क्वेश्चंस को सरसरी निगाहों से देखना है और आपको उस नियम का, उस पैटर्न का पता लगाने का प्रयास करना है जिसके तहत यह सेट किया गया है। अगर आप पैटर्न को पकड़ने में कामयाब हो जाते हैं तो आप missing number के कोई भी क्वेश्चन पेपर को मात्र दो सेकंड के अंदर रौंदते हुए आगे बढ़ जाएंगे। ध्यान देंगे, फर्स्ट नंबर में और सेकंड नंबर में आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि फर्स्ट नंबर में बारह है, सेकंड नंबर में आठ है, बारह आठ होता है छियानवे, और सेकंड नंबर को सेकंड नंबर को टू से डिवाइड कर देना है। टू से डिवाइड करेंगे तो यह होता है फोर, यानी कि छियानवे में चार जोड़ेंगे तो यह होता है सौ, यानी कि हंड्रेड। अब नेक्स्ट आपको उसी प्रकार से यहाँ भी करना है, पंद्रह गुने चार कर देंगे, पंद्रह चौका होता है साठ, और चार को दो से डिवाइड करेंगे यानी कि सेकेंड नंबर को टू से डिवाइड करना है, साठ और दो हो गया आपका बासठ, यानी कि जिस ऑप्शन में सिक्सटी टू होगा वही आपका रिजल्ट होगा, राइट आंसर होगा option number C. Next question होंगे आपके स्क्रीन पे, ध्यान से आपको सरसरी निगाहों से क्वेश्चंस को देखना है और राइट आंसर को सिलेक्ट करना है, और आपको उस नियम का पता लगाने का प्रयास करना है जिस नियम के तहत जिस पैटर्न पे यह सेट किया गया है। कुछ नहीं करना है, ध्यान देंगे, यह जो आपको फर्स्ट नंबर नजर आ रहा है सेवन, सेवन को मल्टीप्लाई कर देना है, और जो सेकंड नंबर आपको यहाँ पे थ्री नजर आ रहा है, थ्री में वन ऐड कर देना है, यानी कि सेवन इंटू फोर, सात चौका अट्ठाईस, देखेंगे कि ट्वेंटी एट आपके सामने बैठा हुआ है। उसी प्रकार से यहाँ ध्यान देंगे, नाइन है और एट में वन ऐड कर देंगे, यानी कि नाइन, नौ नौ के इक्यासी आपके सामने बैठा हुआ है। उसी प्रकार से यहाँ ध्यान देंगे, यहाँ पे फाइव है, फाइव है, यहाँ पे आपको क्वेश्चन मार्क की जगह पर नहीं पता है तो मान लीजिए कि वाई ले लिए, यानी कि फाइव इंटू इधर हो गया y plus one is equal to fifty. कुछ नहीं करना है, five y plus five is equal to हो गया आपका फिफ्टी, और five y is equal to हो गया आपका forty five, y is equal to आपका हो गया नाइन। जिस ऑप्शन में नाइन होगा वही आपका रिजल्ट होगा, राइट आंसर होगा option number A. Next question की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपके स्क्रीन पे, ध्यान से क्वेश्चंस को देखेंगे, सरसरी निगाहों से क्वेश्चंस को देखेंगे और राइट आंसर देने का प्रयास करेंगे। कुछ नहीं करना है, ध्यान देंगे, यहाँ पे फिफ्टीन है और सेकंड नंबर यहाँ ध्यान देंगे, यहाँ फोर्टीन है, यानी कि फोर्टीन में टेन सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो फोर्टीन में टेन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो होता है फोर, और पंद्रह से मल्टीप्लाई कर देंगे तो पंद्रह चौका होता है साठ। आप देखेंगे कि सिक्सटी आपके सामने बैठा हुआ है। उसी प्रकार से यहाँ ध्यान देंगे, यहाँ नाइनटीन है और एटीन में, एटीन में आपको टेन सब्ट्रैक्ट कर देना है, एटीन में टेन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यह होता है आपका एट, यानी कि उन्नीस अट्ठे होता है एक सौ बावन। आप देखेंगे कि एक सौ बावन आपके सामने बैठा है। उसी प्रकार से आपको यहाँ क्वेश्चन मार्क की जगह पे ऐसा वैल्यू को लेना है जिसमें सेवनटीन में टेन सब्ट्रैक्ट करेंगे, यानी कि सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका वन हंड्रेड सिक्सटी वन होना चाहिए। ध्यान देंगे, कुछ नहीं करना है, आपको सीधा ऑप्शन पे आना है। ऑप्शन नंबर ए में ट्वेंटी थ्री है, इसको उठाएंगे, ट्वेंटी थ्री को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे वन हंड्रेड सिक्सटी वन आपके सामने बैठा हुआ है। राइट आंसर होगा आपका option number A. Next question की तरफ मूव करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपके स्क्रीन पे। ध्यान से सरसरी निगाहों से क्वेश्चंस को देखेंगे और उस नियम का पता लगाने का प्रयास करेंगे, उस पैटर्न का पता लगाने का प्रयास करेंगे जिस नियम के तहत, जिस पैटर्न पे यह missing number सेट किया गया है। आपको बताना है कि क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या आएगा। कुछ नहीं करना है, यहाँ ध्यान देंगे। दो चौका होता है आठ और तेरह सत्य होता है इक्यानवे और सेवन और फोर को आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि सात चौका होता है अट्ठाईस। आप देखेंगे कि ट्वेंटी एट आपका बीच में बैठा हुआ है, मिडिल में बैठा हुआ है। उसी प्रकार से यहाँ ध्यान देंगे, ग्यारह पच्चे होता है पचपन और सत्रह चौका होता है अड़सठ, यानी कि पाँच चौका बीस। आपस में इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे, बीस आपके सामने बैठा हुआ है। ठीक उसी प्रकार से यहाँ ध्यान देंगे, सात अठे होता है छप्पन और नौ तिया क्या होता है सत्ताईस और आठ तरीके चौबीस। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी में बैठा हुआ है ट्वेंटी फोर, यही सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपके स्क्रीन पे। ध्यान से क्वेश्चंस को देखेंगे, सरसरी निगाहों से क्वेश्चंस को देखने का प्रयास करेंगे और राइट आंसर देने का प्रयास करेंगे। ध्यान देंगे, आपको जो फर्स्ट नंबर फोर्टीन दिया हुआ है, फोर्टीन में कुछ नहीं करना है, फोर्टीन में वन ऐड कर देना है, तो यह हो गया आपका फिफ्टीन। अब नेक्स्ट यहाँ ध्यान देंगे, सेकेंड नंबर में आपका ट्वेंटी वन है, ट्वेंटी वन में भी आपको वन ऐड कर देना है, तो यह हो गया आपका ट्वेंटी टू। ट्वेंटी टू को टू से डिवाइड कर देना है, यानी कि यह हो गया आपका इलेवन, यानी कि बाईस को दो से डिवाइड करेंगे तो होता है ग्यारह, और पंद्रह में ग्यारह से मल्टीप्लाई कर देंगे, आप देखेंगे कि एक सौ पैंसठ आपके सामने बैठा हुआ है। उसी प्रकार से यहाँ ध्यान देंगे, तेरह में एक जोड़ेंगे तो होता है चौदह, और उन्नीस में एक जोड़ेंगे तो होता है बीस, और बीस को दो से डिवाइड करेंगे तो होता है आपका दस, यानी कि चौदह दहा हो गया एक सौ चालीस। जिस ऑप्शन में एक सौ चालीस होगा वही आपका रिजल्ट होगा, राइट आंसर होगा option number B. Next question होंगे आपके स्क्रीन पे। ध्यान से सरसरी निगाहों से क्वेश्चंस को देखेंगे और मात्र दो सेकंड के अंदर रोनते हुए आगे बढ़ना है। ध्यान देंगे, नौ पचे पैंतालीस, पैंतालीस में दो घटाएंगे तैंतालीस आपके सामने बैठा हुआ है। उसी प्रकार से यहाँ ध्यान देंगे, सात चौका अट्ठाईस, इन दोनों का मल्टीप्लाई कर रहे हैं और अट्ठाईस में दो घटाएंगे छब्बीस आपके सामने बैठा हुआ है। उसी प्रकार से यहाँ ध्यान देंगे, नौ सत्ते होता है तिरसठ, तिरसठ में दो घटाएंगे इकसठ आपके सामने ऑप्शन नंबर बी में बैठा हुआ है, यही आपका रिजल्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपके स्क्रीन पे। ध्यान से क्वेश्चंस को देखेंगे, सरसरी निगाहों से देखेंगे और राइट आंसर देने का प्रयास करेंगे। कुछ नहीं करना है, जो फर्स्ट नंबर दिया हुआ है एट, इसको फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे और जो सेकंड नंबर दिया हुआ है सिक्स, इसको सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे और दोनों का आपस में ऐड कर देंगे। आठ पच्चीस चालीस और छः छः होता है छत्तीस, चालीस छत्तीस जोड़ेंगे छिहत्तर आपके सामने बैठा हुआ। इसी प्रकार से यहाँ ध्यान देंगे, बारह को पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे और दस को छः से मल्टीप्लाई करेंगे, बारह पच्चीस होता है साठ और दस छः होता है साठ, यानी कि साठ और साठ आपस में जोड़ेंगे तो होता है एक सौ बीस। जिस ऑप्शन में एक सौ बीस होगा वही आपका रिजल्ट होगा, राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। यहाँ भी ध्यान देंगे, सात को पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे, सात पच्चीस होता है पैंतीस और तेरह को छः से मल्टीप्लाई करेंगे यानी कि तेरह छः होता है अठहत्तर, पैंतीस में अठहत्तर जोड़ेंगे एक सौ तेरह आपके सामने बैठा हुआ है। राइट आंसर होगा option number B correct answer होगा। कुछ नहीं किए, फर्स्ट नंबर को फाइव से और सेकंड नंबर को सिक्स से मल्टीप्लाई करके ऐड कर दिए आपके सामने थर्ड नंबर बैठा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपके स्क्रीन पे। कुछ नहीं करना है, जब भी आपको missing number के कोई भी क्वेश्चन कभी भी कहीं नजर आए, सबसे पहला आपका काम होगा कि आप क्वेश्चंस को सरसरी निगाहों से देखने का प्रयास करेंगे और उस नियम का, उस पैटर्न का पता लगाने का प्रयास करेंगे कि जिस नियम पे यह सेट किया गया है। अगर आप पैटर्न को पकड़ने में कामयाब हो जाते हैं तो आप missing number के कोई भी क्वेश्चंस को दो सेकंड के अंदर रौंदते हुए आगे बढ़ जाएंगे। ध्यान देंगे और समझने का प्रयास करेंगे। कुछ नहीं करना, यह जो फर्स्ट नंबर आपको ट्वेल्व नजर आ रहा है, ट्वेल्व में टू सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ट्वेल्व में टू सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो यह होता है टेन, और सेकेंड नंबर में सेवन है, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि दस सत्तर सत्तर आपके सामने थर्ड नंबर बैठा हुआ है। उसी प्रकार से पंद्रह में दो घटाएंगे तो होता है तेरह, और तेरह छक होता है अठहत्तर। देखेंगे कि सेवेंटी एट आपके सामने बैठा हुआ है। उसी प्रकार से यहाँ ध्यान देंगे इलेवन है, इलेवन में टू सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो होता है नाइन, और नाइन में नाइन से मल्टीप्लाई कर देंगे यानी कि एटी वन। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी में बैठा हुआ है एटी वन। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपके स्क्रीन पे। ध्यान से क्वेश्चंस को देखेंगे और राइट आंसर देने का प्रयास करेंगे। ध्यान देंगे यहाँ क्वेश्चंस में फर्स्ट नंबर में थर्टीन दिया हुआ है, सेकंड नंबर में सिक्सटीन दिया हुआ है। कुछ नहीं करना है, सेकंड नंबर में जो सिक्सटीन दिया उसको चार से डिवाइड किया है। क्वेश्चन में थर्टीन जो है वह फर्स्ट नंबर दिया हुआ है, इसको मल्टीप्लाई कर देना है, और सेकंड नंबर में जो सिक्सटीन दिया हुआ है इसको फोर से डिवाइड कर देना है, यानी कि सेकेंड नंबर को चार से डिवाइड कर देना है और जो रिजल्ट आएगा उससे फर्स्ट नंबर में मल्टीप्लाई कर देना है, यानी कि चार चौका होता है सोलह और तेरह चौका बावन। आप देखेंगे कि बावन बैठा हुआ है। उसी प्रकार से पंद्रह है और चार से इसको डिवाइड कर देंगे, यानी कि पंद्रह छक्का हो गया नब्बे। देखेंगे कि नब्बे बैठा हुआ है। उसी प्रकार से आप यहाँ ध्यान देंगे चार नवा होता है छत्तीस, तेईस नवा होता है दो सौ सात। राइट आंसर होगा दो सौ सात। आपको बता दें कि आपके किसी भी ऑप्शन में दो सौ सात नहीं है। आयोग के द्वारा यह क्वेश्चन जो है वह रॉन्ग दिया गया था, इसके ऑप्शन रॉन्ग दिए गए हैं। राइट आंसर होगा दो सौ सात। कुछ नहीं किए हैं, सेकंड नंबर को फोर से डिवाइड कर दिए हैं और जो रिजल्ट आया उसको फर्स्ट नंबर से मल्टीप्लाई कर दिए, थर्ड नंबर आपका ऑटोमेटिक आपके सामने होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपके स्क्रीन पे। ध्यान से क्वेश्चंस को देखेंगे, सरसरी निगाहों से क्वेश्चंस को देखेंगे और राइट आंसर देने का प्रयास करेंगे। ध्यान देंगे फर्स्ट नंबर में आपका थर्टीन है, सेकंड नंबर में आपका सिक्स है। कुछ नहीं करेंगे, यहाँ ध्यान देंगे फर्स्ट नंबर में जो थर्टीन दिया हुआ है इसको सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि जो सेकंड नंबर दिया हुआ है उससे मल्टीप्लाई कर देंगे और इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे। किससे सब्ट्रैक्ट करेंगे, जो सेकंड नंबर दिया हुआ है उसको टू से डिवाइड करने के बाद जो आएगा उसमें सब्ट्रैक्ट कर देंगे। ध्यान देंगे तेरह छक होता है अठहत्तर और अठहत्तर में तीन घटाएंगे पचहत्तर आपके सामने थर्ड नंबर में बैठा हुआ है। ठीक उसी प्रकार से यहाँ ध्यान देंगे पंद्रह अठे होता है बीसा से और आठ को दो से डिवाइड करना है, यानी कि सेकेंड नंबर को टू से डिवाइड करना है। आठ को दो से डिवाइड करेंगे तो चार होता है, एक सौ बीस में चार घटा देंगे, एक सौ बीस में चार घटाएंगे तो एक सौ सोलह आपका ऑप्शन नंबर ए में बैठा हुआ है, यही आपका रिजल्ट होगा। अब यहाँ ध्यान देंगे चार है, सेकेंड नंबर चार है, इसको टू से डिवाइड कर देंगे तो यह हो गया दो, अठारह चौका होता है बहत्तर, बहत्तर में दो घटाएंगे सत्तर आपके सामने बैठा हुआ है। कुछ नहीं किए हैं, फर्स्ट नंबर और सेकंड नंबर को आपस में मल्टीप्लाई कर दिए, जो रिजल्ट आया, और सेकंड नंबर को टू से डिवाइड कर दिए, जो रिजल्ट आ रहा है फर्स्ट नंबर और सेकंड नंबर को मल्टीप्लाई करने पे उससे सब्ट्रैक्ट कर दे रहे हैं सेकंड नंबर को दो से डिवाइड करने पे जो रिजल्ट आ रहा है उससे आपका थर्ड नंबर ऑटोमेटिक आपके सामने होगा। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए एक सौ सोलह। तो फ्रेंड्स हमें उम्मीद है कि आपको missing number के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस पेपर जो हाल ही के एग्जाम में पूछे गए हैं वह आपको करा दिए गए हैं, समझ में आ गए होंगे। इसका पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कर दिया गया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे लिंक दिया हुआ, लिंक पर क्लिक करके आप टेलीग्राम चैनल से वह जुड़ जाएंगे। तो चलिए अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।